हेलो दोस्तों नमस्कार। अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है जहां पर pakistan में भारत का एक और दुश्मन की हत्या। जी हां दोस्तों, सीआरपीएफ पर हमले का मास्टरमाइंड था हाफिज का करीबी हंजला। जी हां, जहां पर अपने सीआरपीएफ जवानों पर हमला किया गया था दोस्तों, वहीं पर मास्टरमाइंड को ढेर किया गया है। साथ ही साथ आपको बताएंगे जहां खालिस्तानी आतंकी पन्नू ने एक बार फिर दी गीदड़ भभकी, भारत की गरिमा को चोट पहुंचाने की कही बात बताएंगे दोस्तों। अब संसद भवन पर हमले को लेकर बड़ी चेतावनी दी है इसने। साथ ही साथ आपको बताएंगे जहां पर चीन ने दिया तालिबान सरकार को सबसे बड़ा समर्थन, ऐसा करने वाला दुनिया का पहला देश चीन बन गया है दोस्तों। और क्या सीमा हैदर को वापस जाना होगा pakistan? पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट को लेकर बहुत बड़ा ऐलान किया इसने। साथ ही साथ आपको बताएंगे जहां पर कौन होगा छत्तीसगढ़ का मुख्यमंत्री। एक से एक बड़ी खबर बताएंगे, बने रहेगा वीडियो अंत तक। लेकिन खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी अपने भारत देश का दिल से समर्थन करते मानते हैं कि मोदी है तो मुमकिन और भारतीय सेना विश्व की नंबर 1 सेना है, तो इस वीडियो को भी कर दीजिए लाइक, चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद। जी हां दोस्तों, चलते हैं पहली और सबसे बड़ी खबर की तरफ, जहां pakistan में भारत के एक और दुश्मन की हत्या, सीआरपीएफ पर हमले का मास्टरमाइंड था हाफिज का करीबी हंजला। जी हां, pakistan में भारत के एक और दुश्मन का सफाया हो गया है। jammu kashmir में 2015 और 2016 में उधमपुर और पंपोर में सुरक्षा बलों पर दो बड़े हमलों के साजिशकर्ता हंजला अदनान की हत्या हो गई है। pakistan के शहर कराची में उसकी हत्या हुई है। लश्कर तैयबा के सीनियर कमांडर हंजला अदनान को हाफिज सईद का करीबी माना जाता था। जानकारी के मुताबिक कराची में उस पर अज्ञात बंदूकधारियों ने हमला करते हुए उस पर गोलियां बरसा दी, जिसमें उसकी मौत हो गई। हंजला अदनान को 3 दिसंबर की रात अज्ञात बंदूकधारियों ने निशाना बनाया, उसे कुल 4 गोलियां मारी गई। अदनान को उसके घर के बाहर ही गोली मारी गई है, जिसके बाद उसे कराची के एक अस्पताल में लेकर जाया गया, जहां उसने दम तोड़ दिया। हंजला की हत्या लश्कर तैयबा और हाफिज सईद के लिए बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है। अभी तक ये सामने ना आ सका कि इसकी हत्या के पीछे कौन है। दोस्तों आपको बता दें कि हंजला अदनान 2015 में jammu kashmir के उधमपुर में बीएसएफ के काफिले पर हमले का साजिश करता था। इस हमले में 2 अपने जवान शहीद हुए थे और 13 जवान घायल हो गए थे। 2016 में पंपोर में सीआरपीएफ के काफिले पर हुए हमले के पीछे भी हंजला को ही मास्टरमाइंड माना गया था और इस हमले में 8 जवान शहीद हो गए थे। हंजला ने pakistan में बैठकर इन हमलों की साजिश रची थी, यानी कि जहां से उसने हमारे जवानों के लिए साजिश रची थी वहीं पर मारा गया ये हंजला आतंकवादी। जी हां दोस्तों, भारत के लिए बड़ी खुशखबरी की खबर और हम आपको लगातार खुशखबरी वाली खबरें देते रहते हैं। ऐसे में दोस्तों एक लाइक तो बनता ही है, सामने लाइक का बटन दबा दीजिएगा और आज जितना ज्यादा आज हो सके इस वीडियो को शेयर करिएगा व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर पर, ताकि हर कोई समझ सके कि अब भारत पहले वाला भारत नहीं रहा, 2014 से पहले वाला भारत नहीं रहा। जी हाँ दोस्तों, हिंदुस्तान का हर दुश्मन आज सदमे में है। भारत का दुश्मन चाहे किसी भी बिल में छिपा हो, उसका सफाया हो रहा है। कनाडा से लेकर अमेरिका और pakistan तक बैठे भारत के खिलाफ अक्सर जहर उगलने वाले आतंकी मारे जा रहे हैं। इसी कड़ी में लश्कर तैयबा के ग्रुप में तो आतंक मच चुका है। जी हां दोस्तों, बहरहाल इस पर आपकी जो भी राय हो लेकिन comment में मोदी है तो मुमकिन है कहना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बढ़ते हैं और बड़ी खबर की तरफ, जहां पर खालिस्तानी आतंकी पन्नू ने एक बार फिर दे दी भारत को गीदड़ भभकी। भारत के संसद भवन पर हमला करने की धमकी दे डाली है। जी हां, भारत की गरिमा को चोट पहुंचाने की इसने धमकी दी है। बता दें, खालिस्तानी आतंकी गुरपतवंत सिंह पन्नू ने एक बार फिर भारत की गरिमा को चोट पहुंचाने की धमकी दी है। उसने 2001 के हमले की बरसी पर या उससे पहले ऐसा हमला करने की धमकी दी है जो संसद की नींव को हिला देगी। वीडियो में पन्नू ने कहा कि भारतीय एजेंसियां ने उसकी हत्या की साजिश रची थी जो नाकाम हुई। अब वो इसके जवाब में 13 दिसंबर को संसद भवन पर हमला करेगा। अमेरिका और कनाडा की दोहरी नागरिकता रखने वाले पन्नू ने एक वीडियो साझा किया जिसमें संसद भवन पर हमले के दोषी अफजल गुरु के साथ वाला एक पोस्टर भी जारी किया है। इस पोस्टर पर लिखा है कि दिल्ली बनेगा pakistan. बता दें, अफजल गुरु को साल 2013 में फांसी दी गई थी। SFJ के आतंकियों की ऐसी किसी भी कोशिश को नाकाम करने के लिए भारतीय सुरक्षा एजेंसियां ने कमर कस ली है। वो सुरक्षा बढ़ाने में जुट गई है। साथ ही इस वीडियो का सच भी पता लगाने की कोशिश की जा रही है। अमेरिकी एजेंसियों ने हाल ही में दावा किया था कि उन्होंने एक भारतीय शख्स को गिरफ्तार कर पन्नू की हत्या की साजिश नाकाम की थी। आपको बताते चले कि पन्नू ने साल 2007 में सिख फॉर जस्टिस संगठन बनाया था। जुलाई 2020 में भारत ने पन्नू को आतंकी घोषित किया था। वो ISI की मदद से खालिस्तान की मुहिम चला रहा था। जी हां दोस्तों, ऐसे में गुरपतवंत सिंह पन्नू ने जितनी बार भी धमकियां दी हैं वो सिर्फ और सिर्फ गीदड़ भभकी देता है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं भारत को परेशान करने की कोशिश करता है। दोस्तों, अगर आप भी मानते हैं कि पन्नू के बस का कुछ भी नहीं है और वो सिर्फ और सिर्फ सबका ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने की कोशिश करता है इन धमकियों को देख करके, तो अपनी राय अवश्य दीजिएगा। बहरहाल दोस्तों, आतंकी पन्नू के इस धमकी को आप किस नजरिए से देखते हैं और कैसे लेते हैं, comment में लिखकर अवश्य बताइएगा। साथ ही साथ अगली खबर की बात करें जहां पर चीन ने दिया तालिबान सरकार को सबसे बड़ा समर्थन। ऐसा करने वाला दुनिया का पहला देश बना China. बता दें, चीन दुनिया का पहला और इकलौता देश बन गया है जिसने अफगानिस्तान की तालिबान सरकार को मान्यता दी है। बीजिंग की तरफ से अब pakistan में राजदूत नियुक्त किए जाएं। चीन के इस कदम से खास दोस्त pakistan को बड़ा झटका लगा है, क्योंकि pakistan ने अभी तक तालिबान को मान्यता नहीं दी है। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता वांग वेनवी ने मीडिया ब्रीफिंग के दौरान यह जानकारी दी और कहा कि तालिबान द्वारा नामित बिलाल करीमी को राजदूत का दर्जा दे दिया है। विदेश मंत्रालय ने कहा कि अफगानिस्तान के लंबे समय से पड़ोसी के तौर पर चीन का मानना है कि अफगानिस्तान को इंटरनेशनल कम्युनिटी से बाहर ना किया जाना चाहिए। अफगानिस्तान में तालिबान ने अगस्त 2021 में राज स्थापित किया और अमेरिकी सैनिकों की वापसी के बाद अफगानिस्तान में तालिबान की सत्ता काबिज हो गई। चीन ने pakistan और रशिया के साथ ही अफगानिस्तान में अपना दूतावास बनाए रखा था। तालिबान के कब्जे के बाद अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में तालिबान की कई बातों को लेकर निंदा की गई। अब ऐसे में दोस्तों, जिस प्रकार से China ने तालिबान सरकार को सबसे बड़ा और सबसे पहला समर्थन दिया है, कहीं ना कहीं इंटरनेशनल लेवल पर बाकी देशों को झटका जरूर दिया है चीन ने। अब ऐसे में अगर आप भी मानते हैं कि इसका ऑडिट किया जाना चाहिए तो अपनी राय अवश्य दीजिएगा। अगली खबर की बात करें जहां सीमा हैदर को क्या वापस जाना होगा pakistan. जी हां, पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट पहुंचे गुलाम हैदर ने किया सबसे बड़ा ऐलान। बता दें, pakistan से भारत आई सीमा हैदर को वापस बुलाने के लिए उनके पति गुलाम हैदर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं। मंगलवार को गुलाम हैदर अपने वकील डॉक्टर रोशन के साथ इस्लामाबाद स्थित सुप्रीम कोर्ट पहुंचे। सुप्रीम कोर्ट के भीतर जाते समय गुलाम हैदर और उनके वकील रोशन ने एक मोटी फाइल दिखाते हुए कहा कि सभी तैयारियां हो चुकी हैं, तमाम दस्तावेज इकट्ठा करके मजबूती से अपना पक्ष वो अदालत के अंदर रखेंगे। रोशन ने कहा कि सीमा और गुलाम के चारों बच्चों को लाने के लिए वो सभी तर्क मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के सामने पेश करेंगे। एक स्थानीय यूट्यूबर से गुलाम हैदर ने इस दौरान कहा कि रोशन सुप्रीम कोर्ट के तजुर्बेकार वकीलों में गिने जाते हैं, काफी समय से वो उनके संपर्क में हैं। अब ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या सीमा हैदर को वापस लौटना पड़ेगा pakistan? pakistan के सिंध प्रांत की रहने वाली सीमा हैदर 13 मई को नेपाल के रास्ते अपने 4 बच्चों के साथ भारत आ गई थी। इस पर आपकी क्या राय होगी दोस्तों? क्या सीमा हैदर को वापस pakistan चले जाना चाहिए या नहीं? आपकी जो भी राय हो बताइएगा जरूर। अगली खबर की बात करें जहां pakistan ने भारतीय धर्मगुरु को दिया सर्वोच्च सम्मान, मोरारजी देसाई और दिलीप कुमार पा चुके हैं अवार्ड। बता दें, एक भारतीय को pakistan ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान निशान pakistan प्रदान किया है। मंगलवार को दाऊदी बोहरा समुदाय के धार्मिक नेता सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन को यह सम्मान प्रदान किया गया। वो चौथे ऐसे भारतीय हैं जिन्हें pakistan ने यह सम्मान दिया है। ये सम्मान उन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने वैश्विक स्तर पर नेतृत्व किया और असाधारण प्रतिभा दिखाई हो। मानवीय कार्यों के लिए भी ये सम्मान दिया जाता है। जी हां, अगली खबर बता दें, मुख्यमंत्री पद पर बढ़ा सस्पेंस, चुनाव जीते भाजपा के सभी सांसदों और मंत्रियों ने loksabha से दे दिया इस्तीफा। जी हां दोस्तों, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ समेत 4 राज्यों में विधानसभा का चुनाव जीतने वाले सभी सांसदों और केंद्रीय मंत्रियों ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। ये सभी लोग विधायक के तौर पर काम करेंगे और अपने प्रदेश में भाजपा को मजबूत करेंगे। सभी सांसदों ने बुधवार को loksabha स्पीकर के दफ्तर पहुंचकर इस्तीफा सौंप दिया। इस फैसले के बाद मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में सीएम पद को लेकर कयास और तेज हो गए हैं। दरअसल कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और प्रहलाद पटेल ने मध्य प्रदेश में चुनाव लड़ा था और जीते भी हैं। ऐसे में इनके इस्तीफे के बाद कयास तेज हैं कि क्या वे सीएम बनेंगे। इन नेताओं के अलावा राजस्थान के राज्यवर्धन सिंह राठौर जैसे नेताओं ने भी चुनाव में जीत हासिल की है। इसी बीच दोस्तों आपको यह भी बता दें कि राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कोई भी नया चेहरा बन सकता है सीएम। मोदी शाह की झोली से एक और सबसे बड़ा सरप्राइज। मुख्यमंत्री चेहरे पर बीजेपी का बड़ा फैसला है दोस्तों कि गैर विधायक भी बन सकते हैं एमपी, राजस्थान और छत्तीसगढ़ का सीएम। जी हां, ऐसे में कोई भी अब सीएम बन सकता है इन तीनों राज्यों में। ये सबसे बड़ा अब तक का ऐलान और सबसे बड़ा सस्पेंस है दोस्तों। अब देखना यह होगा कि कौन होता है इन राज्यों में सीएम। आपको क्या लगता है दोस्तों, कौन से राज्य में किसको सीएम बनाना चाहिए? नाम लिखकर जरूर comment में हमें बताइएगा। देखते हैं किसका नाम लेती है भारत की जनता। अगली खबर की बात करें जहां गोमूत्र विवाद पर बढ़े बवाल के बाद बैकफुट पर विपक्ष, डीएमके सांसद सेंथिल कुमार ने संसद में मांगी माफी। जी हां, हिंदी भाषी राज्यों को गोमूत्र बेल्ट कहने वाले डीएमके सांसद एस सेंथिल कुमार ने बुधवार को सदन में माफी मांग ली और अपने बयान पर खेद जताया। सदन की कार्यवाही शुरू होते ही इस पर जमकर हंगामा हुआ था और भाजपा सांसदों ने डीएमके सांसद के खिलाफ नारेबाजी की थी। सेंथिल तीन हिंदी भाषी राज्यों में भाजपा की जीत का जिक्र पर तंज कसते हुए कहा था कि उसने गोमूत्र वाले राज्यों में जीत हासिल की है। इस मसले पर दक्षिण बनाम उत्तर की जंग छिड़ती दिखाई दे रही थी और भाजपा ने तो इसे लेकर कांग्रेस तक पर हमला बोल दिया था। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने इसे देश और सनातन के खिलाफ बताते हुए माफी की मांग की। इसके चलते loksabha की कार्रवाई भी 12 बजे तक के लिए स्थगित करनी पड़ गई थी। जी हां दोस्तों, बहरहाल इस गोमूत्र वाले बयान पर आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी दोस्तों बताइएगा जरूर। बहरहाल ये थी की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। अगर थोड़ी भी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को दोस्तों में, भाइयों में, साथियों में, रिश्तेदारों में शेयर अवश्य कर दीजिएगा और अभी कर दीजिए इस वीडियो को लाइक, चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद जय भारत। और यहाँ तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत।